gulli bulli और सोन जीप लेकर रेलवे स्टेशन की ओर जा रहे थे। सोन की बहन सूजी छुट्टियां मनाने सोन के घर आ रही थी। gulli ने कहा, सोन, सूजी की ट्रेन कितने बजे आने वाली है? सोन ने कहा, ग्यारह बजे का टाइम है। gulli ने कहा, हम सब संडे को सूजी को लेकर कहीं पिकनिक पर जाएंगे, बहुत मजा आएगा। सब बातें करते हुए रेलवे स्टेशन की ओर जा रहे थे। ट्रेन में सोन की बहन सूजी बैठकर किताब पढ़ रही थी। वो सोच रही थी कि कितने साल बाद वो अपने भाई सोन के घर जा रही है, कितने सालों बाद वो सोन से मिलेगी और gulli bulli भी मिलेंगे, बड़ा मजा आएगा। ट्रेन स्पीड से जा रही थी। सूजी को मालूम नहीं था कि दो पैसेंजर उसके सामने ही देख रहे थे। वो दो पैसेंजर जेसन और ग्रैंडपा थे। वो आपस में कुछ इशारे करके बातें कर रहे थे। जेसन चलता हुआ आया और सूजी की बाजू वाली सीट पर बैठ गया। ग्रैंडपा भी चलते हुए सूजी की आगे वाली सीट पर बैठ गए। gulli bulli और सोन स्टेशन पर पहुंच चुके थे। वो तीनों प्लेटफॉर्म पर आकर बाकड़े पर बैठ गए। gulli ने कहा, अभी तो ट्रेन आने में आधे घंटे की देर है, तो चलो तब तक कैंटीन में जाके समोसे खाते हैं। gulli ने कहा, अभी नहीं, पहले सूजी को आ जाने दो, फिर हम सब साथ में नाश्ता करेंगे। वो सब ट्रेन की राह देख रहे थे। ट्रेन पूरी रफ्तार से जा रही थी। अंकल भी उसी ट्रेन में जा रहे थे। वो कब से जेसन और ग्रैंडपा की हरकतों पर ध्यान रख रहे थे। जेसन ने देखा एक ज़ॉम्बीज़ दरवाजे के पीछे खड़े होकर उसी को इशारा कर रहा था। जेसन ने खिड़की से बाहर देखा और ज़ॉम्बीज़ की तरफ हाँ में गर्दन हिलाई। ज़ॉम्बीज़ चलते हुए साइड पर चला गया। अंकल सब देख रहे थे, तभी ट्रेन रुक गई। पीछे के कंपार्टमेंट में से चार ज़ॉम्बीज़ दौड़ते हुए आए और सूजी के सामने खड़े हो गए। जेसन और ग्रैंडपा भी खड़े हो गए। जेसन ने सूजी से कहा, चुपचाप हमारे साथ चलो। सूजी बहुत डर गई थी।
gulli bulli और सोन प्लेटफॉर्म पर बैठे हुए थे। तभी gulli ने मोबाइल देखा और बोला, अरे अंकल का फोन है। उसने कहा, हाँ अंकल, बोलो मुझे कैसे याद किया? अंकल ने कहा, gulli मेरी बात ध्यान से सुनो। सोन की बहन सूजी को जेसन और ग्रैंडपा और साथ में ज़ॉम्बीज़ों ने ट्रेन से किडनैप करके जंगल में ले गए हैं। gulli टेंशन में आ गया और उसने तुरंत baba को कॉल किया। उसने baba को पूरी बात बताई। जेसन और ग्रैंडपा सूजी को लेकर जंगल में चलते हुए जा रहे थे। सूजी रुक गई। जेसन ने कहा, रुक क्यों गई? सूजी ने कहा, तुम लोग कौन हो और मुझे कहाँ ले जा रहे हो? जेसन ने सूजी को चाटा मार दिया और बोला, चुपचाप चलो। फिर से वो लोग चलते हुए जाने लगे। थोड़ी देर बाद जंगल में ग्रैनी का घर आ गया। ग्रैनी और इविल नन घर के बाहर खड़े हुए थे। ग्रैनी सूजी को देखकर खुश हो गई। उसने जेसन से कहा, वाह क्या शिकार ढूंढकर लाए हो, आज रात हम इसे खाएंगे, मजा आएगा। इविल नन सूजी को लेकर घर में चली गई। ग्रैनी ने कहा, आज रात हम सब पार्टी मनाएंगे, पहले सब डांस करते हैं। इविल नन घर में से बाहर आ गई। gulli bulli और सोन तीनों बहुत टेंशन में थे। सोन ने कहा, कितने साल बाद मेरी बहन मेरे घर आ रही थी, पर जेसन और ग्रैंडपा उसे जंगल में ले गए हैं। मैं उस जेसन को जिंदा नहीं छोड़ूंगा। gulli ने कहा, मैंने baba को कॉल कर दिया है, अभी थोड़ी देर में वो पहुंच ही जाएंगे। gulli ने कहा, gulli तुम फिर से एक बार baba को कॉल करो और उन्हें जल्दी आने को कहो। तभी हेलीकॉप्टर की आवाज आने लगी। baba पहुंच चुके थे। baba ने हेलीकॉप्टर को प्लेटफॉर्म पर लैंड किया। gulli bulli और सोन दौड़ते हुए हेलीकॉप्टर के पास गए और हेलीकॉप्टर में बैठ गए। baba ने कहा, हमें जल्द से जल्द जंगल पहुंचना होगा।
सोन ने कहा, baba आप जेसन को कुछ मत करना, उसे तो मैं ही मारूंगा। gulli का गुस्सा देखकर baba दंग रह गए। baba ने हेलीकॉप्टर को जंगल की ओर मोड़ दिया। baba ने सोन से कहा, सोन अभी तुम बहुत गुस्से में हो, तुम जेसन से नहीं लड़ सकते, वह बहुत ही शक्तिशाली है। सोन कुछ नहीं बोला और खिड़की से बाहर देखने लगा। हेलीकॉप्टर जंगल में पहुंच चुका था। gulli ने कहा, देखो baba, वहां जंगल में एक घर है। वो ग्रैनी का घर था। baba ने हेलीकॉप्टर को नीचे लैंड किया। हेलीकॉप्टर की आवाज़ सुनकर घर में से चार ज़ॉम्बीज दौड़ते हुए हेलीकॉप्टर के पास आए। baba, gulli bulli और सोन हेलीकॉप्टर से बाहर आ गए थे। सोन ने ज़ॉम्बीसों से कहा, मेरी बहन सूजी कहाँ है? सब ज़ॉम्बीसों ने एक साथ सर नामे हिलाया। सोन को बहुत गुस्सा आ गया। सोन दौड़ते हुए गया और एक ज़ॉम्बीज को किक मारी। ज़ॉम्बीज उड़ता हुआ दूर जाकर गिरा और मर गया। सोन ने दूसरे ज़ॉम्बीज को एक घुसा मार दिया। वो ज़ॉम्बीज भी घुसा लगते ही मर गया। सोन ने तीसरे ज़ॉम्बीज को भी एक घुसा मारा, वो भी नीचे गिरा और मर गया। सोन दौड़ते हुए चौथे ज़ॉम्बीज की ओर गया। तभी baba ने कहा, सोन रुक जाओ। पर सोन ने उस ज़ॉम्बीज को भी एक किक मार दी। वो ज़ॉम्बीज भी दूर जाकर गिरा और मर गया। baba ने कहा, ये तुमने क्या कर दिया सोन, अब हम सूजी कहाँ है वो किसे पूछेंगे? सोन का गुस्सा थोड़ा कम हुआ। उसने कहा, baba मुझे बहुत गुस्सा आ गया था, अब हम क्या करें? baba ने कहा, क्रोध को पालना सीख सोन, क्रोध को पालना सीख। baba ने gulli और bulli से कहा, तुम दोनों घर के अंदर जाकर चेक करो। gulli और bulli ने सर हाँ में हिलाया और चलते हुए घर के अंदर चले गए। gulli ने bulli से कहा, bulli तुम ऊपर जाकर चेक करो, मैं नीचे सब जगह देख लेता हूँ। gulli नीचे हर कमरे में सूजी को ढूंढने लगा। gulli ऊपर सूजी को ढूंढ रहा था। gulli ने देखा वहां एक कंकाल पड़ा हुआ था। वो डर गया और नीचे आ गया। gulli और bulli चलते हुए baba के पास गए। सोन ने तुरंत पूछा, मेरी बहन सूजी मिली? दोनों ने सर नामे हिलाया। gulli ने कहा, baba मैंने ऊपर के एक कमरे में कंकाल देखा। सोन तुरंत चीखा, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता।
baba ने कहा, सोन तुम थोड़ा सब्र करो, सूजी को कुछ नहीं हुआ होगा। चलो हम घर के पीछे जाकर ढूंढते हैं। सोन और gulli तुम दोनों इस तरफ से जाओ। सब लोग चलते हुए घर के पीछे की ओर जाने लगे। घर के पीछे कुछ नहीं था। तभी bulli ने कहा, baba वहां देखो। सब लोग उस तरफ देखने लगे। वहां पर एक कुआं था। सब लोग चलते हुए उस कुएं के पास गए। baba ने कहा, ये तो पाताल कुआं है, इसमें से हम दूसरी दुनिया में जा सकते हैं। मुझे लगता है जेसन और ग्रैंडपा सूजी को दूसरी दुनिया में ले गए होंगे। चलो हम भी चलते हैं दूसरी दुनिया में। सब लोग कुएं के ऊपर से अंदर कूद गए। अंदर बहुत ही अंधेरा था। वो लोग नीचे की ओर गिर रहे थे। गिरते गिरते bulli बोला, baba हम नीचे गिर रहे हैं तो क्या नीचे गिरकर मर जाएंगे? baba ने कहा, नहीं bulli, हम दूसरी दुनिया में तो धीरे से ही गिरेंगे। gulli ने कहा, नीचे गिरने का तो बहुत मजा आ रहा है। सब लोग दूसरी दुनिया में पहुंच गए। सब इधर उधर देखने लगे। चारों तरफ पर्वत दिखाई दे रहे थे। baba भी टेंशन में थे कि आखिर ये कौन सी दुनिया है। gulli ने कहा, baba ये हम कहाँ आ गए? bulli ने कहा, यहाँ तो कोई भी दिखाई नहीं दे रहा। वो तो ठीक है, पर यहाँ कोई पेड़ या पौधा भी नहीं दिख रहा। baba ने कहा, मैं भी यही सोच रहा हूँ कि ये कौन सी दुनिया है, मैंने भी कभी ऐसा नहीं देखा। हमें बहुत सावधान रहना होगा। baba ने कुछ सोचा, फिर बोले, चलो हम उस तरफ जाते हैं, देखते हैं हमें कोई सुराग मिल जाए। सब चलते हुए जाने लगे। थोड़ी दूर जाने के बाद सब रुक गए। सोन ने कहा, bulli तुम्हें पेड़ पौधा देखना था ना, देख उधर पेड़ है। सब चलते हुए पेड़ों के पास गए।
baba ने कहा, तुम सब यहीं रुको। baba चलते हुए पेड़ों के पास गए। baba ने ध्यान से पेड़ों को देखा। वो कुछ सोच ही रहे थे, पर तभी एक पेड़ ने baba को लात मार दी। baba उछलकर दूर जाकर गिरे और फटाक से खड़े हो गए। एक पेड़ चलता हुआ baba के पास गया। उसने उछलकर baba को किक मारी। सामने baba ने भी किक मारी। दोनों की किक टकराई और baba गिर गए। gulli bulli और सोन भी पेड़ों के साथ फाइट कर रहे थे। baba ने हवा में पलटी मारकर पेड़ को गिरा दिया और उस पर चढ़कर उसकी गर्दन तोड़ डाली। पेड़ मर गया। baba ने देखा तीनों ने उछलकर पेड़ों को किक मारी। तीनों पेड़ नीचे गिर गए। तभी baba ने कहा, सब रुक जाओ। baba चलते हुए पेड़ों के पास गए। वो खड़े हो गए थे। baba ने उनसे कहा, देखो मैंने तुम्हारे एक साथी को मार दिया है। अब अगर तुम जिंदा रहना चाहते हो तो मुझे बताओ कि ये कौन सी दुनिया है और सूजी कहाँ है। तीनों पेड़ हाथ जोड़कर खड़े रहे। उनमें से एक पेड़ ने कहा, ये शैतान की दुनिया है। यहाँ हमारे मालिक शैतान है। हमें मालूम नहीं है कि सूजी कहाँ है, पर पृथ्वी लोक से पांच लोग यहाँ आए हैं और वो शैतान के अड्डे पर गए हैं। baba ने पूछा, शैतान का अड्डा कहाँ है? उस पेड़ ने हाथ से इशारा करके कहा, उस पहाड़ी के पीछे एक बहुत बड़ी गुफा है, वही शैतान का अड्डा है। baba ने कहा, ठीक है, मैं तुम लोगों को जिंदा छोड़ रहा हूँ। वो तीनों पेड़ दौड़ते हुए चले गए। baba ने कहा, वो पांच लोग कौन होंगे? जेसन, ग्रैंडपा और सूजी के सिवा दो और कौन होंगे? सोन ने कहा, वो जो कोई भी हो, हम उन्हें छोड़ेंगे नहीं। चलो हम जल्दी से अड्डे की ओर चलते हैं। सब चलते हुए पहाड़ी के पीछे की ओर जाने लगे। चलते चलते सब पहाड़ी के पीछे पहुंच गए। वो सब रुक गए। उन्होंने देखा पहाड़ी में एक बड़ा पत्थर का किला था और उसमें एक गुफा थी। वहां बहुत सारे ज़ॉम्बीज खड़े हुए थे। baba ने कहा, वहां बहुत सारे ज़ॉम्बीज हैं। सोन, तुम अपने गुस्से पर काबू रखना, कोई गलत कदम मत उठा लेना। सोन ने हाँ में गर्दन हिलाई।
तभी वो लोग के सामने एक बड़ा धमाका हुआ और धुआं उड़ने लगा। सब देखते रह गए कि ये क्या हुआ। धीरे धीरे धुआं छटा तो देखा वहां दो मॉन्स्टर प्रकट हुए थे। वह बहुत ही खतरनाक और लावा के बने हुए दिख रहे थे। bulli ये देखकर बहुत डर गया और कांपने लगा। bulli ने कहा, baba ये तो बहुत खतरनाक मॉन्स्टर है। baba ने कहा, तुम सब यहीं खड़े रहो, मैं देखता हूँ उस मॉन्स्टरों को। baba मॉन्स्टरों के पास गए। baba ने कहा, तुम लोग हमारे रास्ते से हट जाओ, नहीं तो मैं तुम दोनों को मार दूंगा। मॉन्स्टर एक दूसरे के सामने देखने लगे। उन्हें विश्वास नहीं हो रहा था कि एक इतना छोटा आदमी उनको धमकी दे रहा है। मॉन्स्टर baba की ओर मुड़े। एक मॉन्स्टर ने मुंह से आग निकालकर baba पर वार किया। baba पलटी मारकर बच गए। baba दौड़ते हुए हवा में ऊपर जाकर मॉन्स्टर को लात मारी, पर baba वापस अपनी जगह पर आ गए। मॉन्स्टर को कुछ भी नहीं हुआ। सोन ने कहा, यह मॉन्स्टर तो बहुत ही खतरनाक है, baba इनको कैसे मार पाएंगे? bulli ने कहा, मुझे बहुत डर लग रहा है। bulli ने कहा, तुम लोग क्यों डर रहे हो? baba ने तो ऐसा बहुत सारे मॉन्स्टरों को मारा है। एक मॉन्स्टर ने baba पर आग के गोले से वार किया। baba ने कूदकर उस गोले को किक मारी। वो गोला सीधा एक मॉन्स्टर को लगा। वो मॉन्स्टर गिर गया और वो फटाक से खड़ा भी हो गया। अब baba सोचने लगे कि ये मॉन्स्टर ऐसे नहीं मरेंगे, अब मुझे अपनी शक्तियों का इस्तेमाल करना ही होगा। baba एक्सट्रीम मोड में आ गए। baba ने अपना हाथ उठाया और एक एक करके दोनों को अपनी शक्ति से जलाकर मार दिया। gulli bulli और सोन दौड़ते हुए baba के पास आ गए। baba नॉर्मल मोड में आ गए। सोन ने कहा, baba हम जल्द से जल्द उस शैतान की गुफा में जाते हैं, न जाने सूजी किस हाल में होगी। baba ने कहा, चलो अब बहुत देर हो गई, हमें अब उन ज़ॉम्बीसों को मारकर गुफा में जाना होगा। सब चलते हुए गुफा की ओर जाने लगे। ऊपर खड़े हुए ज़ॉम्बीस ने कहा, देखो वहां से कुछ लोग आ रहे हैं। ऊपर खड़े हुए ज़ॉम्बीस कूदकर नीचे आ गए।
गुफा के पास पहुंचकर baba ने तीनों को वहीं रुकने को कहा और चलते हुए ज़ॉम्बीसों के पास गए। baba और ज़ॉम्बीसों में फाइट शुरू हो गई। gulli bulli और सोन थोड़ी दूरी पर खड़े हुए थे। तभी सोन ने सूजी को देखा। वो खुश हो गया और दौड़ते हुए सूजी की ओर जाने लगा। gulli और bulli ने कहा, रुक जाओ सोन, वहां मत जाओ। सोन दौड़ता हुआ सूजी के पास गया, पर तभी सूजी ने जंप मारकर सोन को किक मारी। सोन दूर जाकर गिरा। वो सूजी नहीं ज़ॉम्बीज था। सोन दौड़ता हुआ उस ज़ॉम्बीज के पास जाकर किक मारी। ज़ॉम्बीज हवा में उड़कर दूर जाकर गिरा और मर गया। यहाँ baba ने सारे ज़ॉम्बीजों को मार दिया था। baba ने कहा, चलो सब गुफा में चलते हैं और सूजी को बचा कर लाते हैं। gulli ने कहा, baba गुफा के अंदर क्या होगा? baba ने कहा, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त। baba gulli bulli और सोन चलते हुए गुफा में जाने लगे। वो सब गुफा के अंदर जा रहे थे। थोड़ा अंदर जाते ही सब रुक गए। साइड की टनल से दौड़ते हुए चार कंकाल आकर सामने खड़े हो गए। gulli ने कहा, baba ये तो कंकाल है, ये कैसे चल फिर सकते हैं? baba ने कहा, ये कंकाल मायावी है। एक कंकाल ने कहा, शैतान ने कहा है कि तुम लोग वापस चले जाओ, नहीं तो सब मुफ्त में मारे जाओगे। baba ने कहा, हम सिर्फ सूजी को लेने आए हैं और उसे कैसे भी करके यहाँ से लेकर ही जाएंगे। उस कंकाल ने कहा, तो फिर मरने को तैयार हो जाओ। चारों कंकाल फाइट मोड में आ गए। तभी सोन ने कहा, baba आप साइड पर हो जाओ, इन कंकालों को तो मैं ही खत्म कर दूंगा। baba ने कहा, सोन तुम gulli bulli के साथ खड़े रहो, मैं इनको देखता हूँ। baba भी फाइट मोड में आ गए। फाइट शुरू हो गई। baba ने एक किक मारी तो एक कंकाल बीच में से टूट गया और मर गया। baba ने दूसरे को घुसा मारा, वो भी मर गया। फिर तीसरा भी गया। बाकी बचा चौथा कंकाल हाथ जोड़कर खड़ा हो गया। baba ने उसे कहा, मैं तुम्हें नहीं मारूंगा, पर शैतान कहाँ है और सूजी को कहाँ रखा है वो बता दो। उस कंकाल ने कहा, वैसे तो तुम लोग यहाँ से जिंदा वापस नहीं जा सकते, क्योंकि यहाँ शैतान के पास बहुत सारे मॉन्स्टर है। आप यहाँ से सीधे जाओगे तो थोड़ी दूरी पर आपको शैतान भी मिल जाएगा और सूजी भी मिल जाएगी। baba ने कहा, ठीक है, तुम जा सकते हो।
baba ने gulli bulli और सोन से कहा, शैतान को मालूम हो गया है कि हम गुफा के अंदर पहुंच चुके हैं। अब यहाँ से आगे हमें रास्ते में मॉन्स्टरों का खतरा है, हमें सावधानी से आगे बढ़ना होगा। सबने हमें सर हिलाया। सब गुफा में आगे बढ़ने लगे। अभी थोड़े ही आगे बढ़े होंगे कि सब रुक गए। सामने से एक खतरनाक मॉन्स्टर चलता हुआ उनकी ओर आ रहा था। वो सामने आकर खड़ा हो गया। baba ने उसे ध्यान से देखा और मुड़कर सोन से कहा, सोन तुम्हें फाइट करने की बहुत जल्दी है ना, तो जाओ इस मॉन्स्टर से फाइट करो, मैं gulli और bulli यहीं खड़े रहकर देखते हैं। सोन ने मॉन्स्टर की ओर देखा। काले गेंडे जैसा शरीर और लाल चमकीली आंखें, ये सब देखकर सोन थोड़ा डर गया। उसने baba से कहा, मेरे हाथ में थोड़ा दर्द है, तो इस मॉन्स्टर से आप ही फाइट करो, मैं बाद में जेसन को मारूंगा। baba ने कहा, ठीक है, तुम सब यहीं खड़े रहो। baba चलते हुए मॉन्स्टर के पास गए। baba खड़े ही रहे कि उस मॉन्स्टर ने baba को लात मार दी। baba उड़ते हुए gulli bulli और सोन के पास जाकर गिरे। baba खड़े हो गए और दौड़ते हुए हवा में जंप मारकर मॉन्स्टर को किक मारने गए। तभी मॉन्स्टर ने baba को घुसा मार दिया। baba फिर से गिर गए। baba खड़े हुए और दौड़ते हुए मॉन्स्टर की ओर जाने लगे। वो एक्सट्रीम मोड में आ चुके थे। baba ने उसे हवा में जंप मारकर किक मारी। मॉन्स्टर की रीढ़ की हड्डी टूट गई और वो मर गया। gulli bulli और सोन चलते हुए baba के पास आए। baba नॉर्मल मोड में आ गए। baba ने कहा, चलो अब आगे बढ़ते हैं। सब चलते हुए गुफा में जाने लगे। सब चलते हुए थोड़े ही आगे गए होंगे कि एक बड़ा हॉल आ गया। सब हॉल में इधर उधर देखने लगे। हॉल के एक साइड पर सूजी को रस्सी से बांधकर रखा हुआ था। बीच में एक बड़े सिंहासन पर शैतान बैठा हुआ था। जेसन अपने सर पर गिलास रखकर डांस कर रहा था। ग्रैंडपा, एविल नन और ग्रैनी चेयर पर बैठे हुए थे। जेसन के सर से गिलास नीचे गिर गया। साइड पर दो बड़े मॉन्स्टर खड़े हुए थे। सोन ने सूजी को देखा और baba से कहा, baba देखो वहां सूजी है, मैं उसके पास जा रहा हूँ। baba ने कहा, नहीं सोन, अभी नहीं, तुम तीनों यहीं खड़े रहो।
baba चलते हुए शैतान के पास गए। जेसन भी अपनी सीट पर बैठ चुका था। शैतान ने कहा, मैं तुम लोगों का ही इंतजार कर रहा था। baba ने कहा, हमें सूजी दे दो, हम चुपचाप यहाँ से वापस चले जाएंगे। शैतान ने कहा, इतनी भी क्या जल्दी है, देखो वहां मेरे दो मॉन्स्टर तुम्हें ही देख रहे हैं। baba ने मॉन्स्टरों की ओर देखा और शैतान से कहा, ऐसे मॉन्स्टरों को तो मैंने बहुत मार दिए, ये कौन से खेत की मूली है। शैतान ने मॉन्स्टरों को इशारा किया। मॉन्स्टर चलते हुए baba के पास आए। baba भी चलते हुए मॉन्स्टर के पास गए। दोनों आमने सामने आ गए। baba एक्सट्रीम मोड में आ गए। baba हवा में जंप मारकर मॉन्स्टर को मारने गए, पर उस मॉन्स्टर ने baba को घूंसा मार दिया। baba हवा में पलटी मारकर नीचे आकर खड़े हो गए। gulli और bulli baba की फाइट देख रहे थे। तभी सोन उनको बताए बिना दौड़ता हुआ सूजी के पास जाने लगा। gulli और bulli ने देख लिया और कहा, रुक जाओ सोन, वापस आ जाओ। पर सोन भागता ही रहा। जेसन भी खड़ा हुआ और दौड़ता हुआ सूजी की ओर जाने लगा। जेसन और सोन आमने सामने आ गए। सोन ने कहा, जेसन, तूने मेरी बहन सूजी को किडनैप किया था, मैंने तुझे मारने की कसम खाई है, सो मैं पूरी करूंगा। सोन और जेसन फाइट करने लगे। तभी जेसन का घुसा सोन के मुंह पर पड़ा। सोन के दो तीन दांत टूटकर नीचे गिरे। baba ने अपनी शक्ति से दोनों मॉन्स्टरों पर वार किया। दोनों जलकर नीचे गिरे और मर गए। इविल नन और ग्रैनी ने एक दूसरे के सामने देखा। इविल नन ने हाँ में सर हिलाया। दोनों धीरे धीरे चलते हुए हॉल से बाहर चली गई। सोन जेसन को गुस्से पे गुस्सा मार रहा था। वो बहुत गुस्से में था। उसने कूदकर जेसन को लात मारी। जेसन की गर्दन टूट गई और नीचे गिरकर मर गया। baba चलते हुए शैतान के पास आने लगे। तभी ग्रैंडपा खड़े हुए और दौड़ते हुए हॉल से बाहर भाग गए। शैतान अकेला रह गया। शैतान ने सोचा कि ये baba इतने बड़े बड़े मॉन्स्टरों को मार सकते हैं तो इनसे लड़ना ठीक नहीं है। शैतान ने कहा, जाओ तुम सूजी को ले जा सकते हो, मैं आपसे लड़ना नहीं चाहता। पर baba ने उसकी बातों पर ध्यान नहीं दिया और शैतान को अपनी शक्ति से बैठे बैठे ही जलाकर मार दिया। सोन ने सूजी को छुड़ा लिया था। gulli bulli सोन और सूजी चलते हुए baba के पास आए। baba नॉर्मल मोड में आ गए। सोन ने कहा, baba देखा, मैंने जेसन को मार दिया। सब चलते हुए अपनी दुनिया के ओर जाने लगे।